जब भी अंग्रेजी बोलने की बात आती है तो सबसे ज्यादा दिक्कत जहां पर होती है वो होती है टेंसेस को चेंज करना, यानी कि समय को चेंज करना, ठीक है। देखो हिंदी कभी हमने ना ना, ना उतने ध्यान से सीखी और ना कभी हमें उतने ज्यादा ध्यान देने की जरूरत पड़ी, क्योंकि हमारे आसपास सब हिंदी बोलते हैं और पता नहीं है था और गा गे गी कब दिमाग में बैठ गया और आसानी से हम ट्रांसलेशन कर पाते हैं हिंदी की अगर हम बात करें। पर वहीं पर जब अंग्रेजी की बात आती है तो दिक्कत आ जाती है। अंग्रेजी में ये समझना कि कौन सा वाक्य प्रेजेंट का है, कौन सा पास्ट का है, कौन सा फ्यूचर का है, ये जितना मुश्किल है उससे कहीं ज्यादा मुश्किल है कि उसी सेम वाक्य को अलग अलग काल में बदलना। आज की क्लास इन सारी बातों का सोल्यूशन है। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। चलो क्लास को आगे बढ़ाते हैं। सब्सक्राइब कर लेना उसके पहले और इस नंबर से जुड़ जाना, कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, ऐप या पेड क्लासेस से संबंधित या जानकारी चाहिए हो तो। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब किसी हिंदी वाक्य को प्रेजेंट से पास्ट में हम कन्वर्ट करते हैं तो सिंपली हूं जो है या है जो है वो था में बदल जाता है। जैसे मैं हूं, मैं मैं हूं, मैं था बन जाता है, राइट। मैं ता हूं, मैं ता था बन जाता है। मैं रहा हूं, मैं रहा था बन जाता है, राइट। लेकिन इंग्लिश में ये सेम काम इसी सेम आसानी, इसी सेम ईज के साथ अगर करने के लिए मैं बता दूं तो अंग्रेजी बोलना भी उतना ही आसान हो जाएगा जितनी आसानी से आज आप हिंदी बोलते हैं, राइट। तो अगर आप मैं ता हूं किसी वाक्य में यूज कर रहे हैं तो ये तो आपको क्लियर है कि ये प्रेजेंट का वाक्य है। उसके लिए आपको अंग्रेजी में एक स्ट्रक्चर चाहिए जहां पर आपको सब्जेक्ट के साथ we one का यूज करना होगा। मैं यानी कि आई, ता हूं, इसके जगह पर वर्ब का पहला रूप। इसी को कन्वर्ट किया पास्ट में तो ये बन गया मैं ता था, कुछ नहीं हुआ, मैं मैं के जगह पर रह गया, यहां पर वर्ब का सेकेंड फॉर्म लग गया। थोड़े से अच्छे एग्जाम्पल्स के साथ हम इसको देखते हैं कि काम कैसे कर रहा है। आपने कहा मैं जाता हूं, मैंने पूछा इसको पास्ट में कन्वर्ट करके बताओ तो कहेंगे मैं जाता था। जैसे कोई बच्चा है तो उसको पूछो तो वो कहेगा मैं स्कूल जाता हूं और मैं अब पढ़ा रही हूं, तो मुझसे अगर कोई पूछेगा तो मैं कहूंगी कि मैं स्कूल जाती थी, राइट। मैं स्कूल जाती हूं एक छोटी बच्ची कहेगी, और मैं टीचर हूं तो मैं कहूंगी मैं स्कूल जाती थी। तो प्रेजेंट का वाक्य सिंपली पास्ट में कन्वर्ट हो गया ता हूं और ता था के तौर पर। यहां पर हो गया आई गो, वर्ब का पहला रूप है, I went verb का दूसरा रूप है, गो का ही दूसरा रूप है, we to है वेंट। तो आई गो सिंपली बन गया I went. तो स्ट्रक्चर कुछ ये यूज हुआ, आई you we दे के साथ वर्ब का पहला रूप ये यूज हुआ जब आप प्रेजेंट के वाक्यों को आपने इंग्लिश में कन्वर्ट किया, और वहीं पर जब आपने इसी सेम वाक्य को पास्ट में कन्वर्ट किया तो देखो कुछ भी नहीं बदला, याद आपको सिर्फ एक ही चीज करनी पड़ी और आपको जब we one को आपने we to में बदल दिया तो आपका काम हो गया, राइट। चलो अब आपने कहा मैं रहा हूं, इसका पास्ट हो जाएगा मैं रहा था, तो आई के साथ एम प्लस वी फोर का यूज होगा इस ट्रांसलेशन के लिए, और मैं रहा था, आई के साथ we four का यूज यहां पर भी होगा, लेकिन एम के जगह पर वॉज का यूज होगा। सिर्फ ये एक शब्द के बदलाव से ये पूरा का पूरा वाक्य जो है पास्ट में बदल जा रहा है। मैं जा रहा हूं, I am going, मैं जा रहा था, I was going. आई अपनी जगह पर है, गोइंग अपनी जगह पर है, एम सिर्फ वॉज में बदल गया क्योंकि ये वाक्य पास्ट में बदल गया, हूं जो है वो था में बदल गया, राइट। स्ट्रक्चर ये फॉलो हो रहा है आई you we दे के साथ एम प्लस वी फोर, और यहां पर you we दे के साथ तो वॉज नहीं यूज होगा, लेकिन आई के साथ वॉज प्लस वी फोर जरूर यूज होगा। वहीं पर मैं चुका हूं तो ये हो जाता है I have we three, और मैं चुका था I had we three. यहां पर भी हैव जो है वो हैड में बदला है सिंपली। मैं जा चुका हूं, I have gone, इसका पास्ट होता है मैं जा चुका था, कुछ नहीं करना, आई अपनी जगह पर है, गॉन अपनी जगह पर है, हैव जो है वो हैड में बदला क्योंकि हूं जो है वो था में बदला। स्ट्रक्चर हो जाता है I you we they have plus V three, past का हो जाता है I you we they had plus V three. घबराओ नहीं, ही she it name के साथ बताऊंगी, इसीलिए हमेशा बोलती हूं पूरी क्लास को देखा करो। मैं आ रहा हूं, I have been plus V four, इसको पास्ट में किया, मैं आ रहा था, I had been plus V four, और ये आ रहा हूं, आ रहा था, ये आने वाला आना नहीं है, ये बीन का कॉन्टिन्यूअस वाला यूज है यहां पर, ठीक है। मैं खाता रहा हूं, I have been eating, मैं खाता रहा था, I had been eating, ये यूज हो रहा है। स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है I you we they have been plus V four present के लिए, I you we they had been plus V four past के लिए। अब बात करते हैं ही she it name वाले सेक्शन की, जहां पर वह रहा है तो ये हो जाता है he is plus V four, वह रहा था, इसी का पास्ट है he was plus V four. वह जा रहा है, he is going, वह जा रहा था, he was going, तो इज जो है वो वॉज में बदला, बाकी अपने जगह पर कायम है एज it is. Structure ये वाला फॉलो हो रहा है he she it name is plus V four, he she it name was plus V four, इसको पास्ट में कन्वर्ट करने के लिए। वह चुका है, इसका पास्ट हो गया वह चुका था, he has plus V three, ये हो गया he had plus V three जब पास्ट में कन्वर्ट हुआ। वह जा चुका है, he has gone, वह जा चुका था, he had gone. ही और गॉन अपने जगह पर कायम, हैज जो है वो हैड में कन्वर्ट हुआ, उसी के साथ ये वाक्य पास्ट में कन्वर्ट हो गया। स्ट्रक्चर फॉलो हुआ he she it name has plus V three, he she it name had plus V three जब ये हुआ तो ये प्रेजेंट जो है वो पास्ट में कन्वर्ट हो गया। फिर देखो मैं हूं बन जाता है मैं था, मैं हूं की अंग्रेजी I am, ये हो जाएगा I was. मैं एक शिक्षक हूं, I am a teacher, मैं एक शिक्षक था, I was a teacher. तो एम वॉज में कन्वर्ट हुआ। एम से बने हुए किसी भी वाक्य को पास्ट में कन्वर्ट करने के लिए वॉज का यूज किया। हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर यूज किया है I am plus noun, क्योंकि वाक्य सिर्फ टेंस से नहीं बनता, टेंस के अलावा भी चीजें होती हैं जो एक वाक्य को बनाती हैं। टेंस वाला फॉर्मेट तो खैर है ही जो आपको वाक्य बनाते हैं जिसके बेसिस पे आप, बट उसके अलावा भी बतेरे वाक्य बनते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I was plus noun, इससे इस, इसी का पास्ट वाला फॉर्मेट बना। वह है, वह था, ही इज, ही वॉज। वह एक डॉक्टर है, ही इज अ डॉक्टर। वह एक डॉक्टर था, ही वॉज अ डॉक्टर। तो ही she it name के साथ इज लगेगा और साथ में नाउन लग जाएगा। इसी को पास्ट में कन्वर्ट करने के लिए ही she it name के साथ वॉज लगेगा और उसके साथ नाउन लग जाएगा और ये पास्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। वे हैं, दे आर, वे थे, दे वर। वे शिक्षक हैं, दे आर टीचर्स। वे शिक्षक थे, दे वर टीचर्स, ठीक है। You we they are plus noun present का वाक्य बना। You we they were plus noun इसी वाक्य का पास्ट बन गया। वह गा, he will plus V one. वह गा, he would plus V one. Will का पास्ट फॉर्मेट है वुड और इसी वजह से विल के पास्ट वाले सेक्शन को या फ्यूचरिस्टिक सेक्शन को दिखाने के लिए वुड का इस्तेमाल किया जाता है। वह मदद करेगा, he will help. वह मदद करेगा, ही वुड हेल्प। इसका पास्ट फॉर्म है वुड, लेकिन ये जबकि अश्योर्ड फ्यूचर की बात करता है, ये डाउटफुल फ्यूचर की बात करता है, इसीलिए वुड का इस्तेमाल किया जाता है डाउट वाले वाक्यों में। स्ट्रक्चर यूज हो रहा है I you we they he she it name किसी के भी साथ will plus V one plus other words, और ये सेम स्ट्रक्चर यहाँ फॉलो होगा, विल के जगह पर बस वुड का यूज हो जाएगा। मैं सकता हूं, I can plus V one. मैं सकता था, I could plus V one. Can का पास्ट फॉर्मेट होता है कुड। मैं तैर सकता हूं, I can swim. मैं तैर सकता था, I could swim. Structure use हो रहा है I you we they he she it name के साथ can plus V one plus other words, और इसी का कुड का इस्तेमाल है, बाकी सब सेम रहेगा, बस कैन की जगह पर कुड हो जाएगा। मेरे पास है I have, मेरे पास था I had. मेरे पास एक कार है I have a car. मेरे पास एक कार थी I had a car. ये हैव और हैड का मेन वर्ब का यूज है। मैंने कहा ना वाक्य सिर्फ टेंस से नहीं बनता, टेंस के अलावा भी बतेरी चीजें होती हैं जिससे वाक्य बनते हैं। स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है I you we they have plus noun, I you we they had plus noun, इसी सेम वाक्य को पास्ट में बदलने के लिए। उसके पास है he has, उसके पास था ही हैड।
उसके पास एक मोबाइल है, he has a mobile. उसके पास एक मोबाइल था, he had a mobile. He she it name के साथ has plus noun, he she it name के साथ हैड प्लस नाउन, ये वाला इस्तेमाल हो रहा है इसी वाक्य को पास्ट में बदलने के लिए। मैं वाला हूं, I am about to plus V one. मैं वाला था, I was about to plus V one. मैं खाने वाला हूं, I am about to eat. मैं खाने वाला था, I was about to eat. I am about to V one plus other words, ये प्रेजेंट का वाक्य बना। ये यहाँ पर सिर्फ एम की जगह पर वॉज हुआ तो ये पूरा वाक्य पास्ट में कन्वर्ट हो गया। मुझे खाना पड़ता है, I have to plus V one. मुझे खाना पड़ता था, I had to V one. मुझे खाना पड़ता है, I have to eat. मुझे खाना पड़ता था, I had to eat इस्तेमाल हो रहा है। स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है, I you we they have to plus V one plus other words. इसी को पास्ट में बदलने के लिए have to को सिंपली आपको हैड टू में कन्वर्ट करना होगा एंड that is it. ये वाक्य कन्वर्ट हो जाएगा। उसे ना पड़ता है, he has to plus V one. इसी को पास्ट में बदलने के लिए उसे ना पड़ता था, he had to plus V one. उसे खाना पड़ता है, he has to eat. उसे खाना पड़ता था, ही हैड टू ईट। क्या बदला? कुछ भी नहीं। Have to, had to में हैज टू, have to में बद, हैड टू में बदला, तो ये सेम वाक्य पास्ट का बन गया। मैं ता हूं, आई वी का सेकंड फॉर्म, मैंने, मैंने या आई we to का सेकंड, मतलब वर्ब का सेकंड फॉर्म। मैं करता हूं, I do it. मैंने किया, I did it. I you we they do के साथ other words, I you we they did के साथ अदर वर्ड्स, प्रेजेंट बन गया पास्ट। मुझे ना है, I am to V one. मुझे ना था, I was to V one. I am to go, मुझे जाना है, मुझे जाना था, I was to go. Structure follow हो रहा है आई के साथ am to plus V one plus other words. इसी को पास्ट में बदलने के लिए एम टू को बस वॉज टू कर देना है। मुझे पड़ रहा है, I am having to plus V one. मुझे पड़ रहा था, I was having to plus V one. मुझे खाना पड़ रहा है, I am having to eat. मुझे खाना पड़ रहा था, I was having to eat. Am having to जैसे ही वॉज हैविंग टू में बदला, एम हैविंग टू का जो वाक्य है प्रेजेंट का वो पास्ट में बदल गया। तो लीजिए कुछ वाक्य, चाहे वो टेंस बेस्ड हो, चाहे वो नाउन बेस्ड हो, चाहे वो मेन वर्ब बेस्ड हो, चाहे वो टू बेस्ड हो, चाहे वो फ्यूचर बेस्ड हो, चाहे वो मॉडल्स बेस्ड हो, ये सारे वाक्य मैंने कवर कराए आपको आज की क्लास में। तो छोटा पैकेट बड़ा धमाका तो आप इसको कह ही सकते हो, राइट। कमेंट में बता देना मुझे क्या ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, फटाफट कमेंट करके बताओ। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। ये कुछ कोर्सेज हैं जो हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर अवेलेबल है। आप ये कोर्सेज कर सकते हो इस ऐप को डाउनलोड करके, ऐप को डाउनलोड इंस्टॉल करके आप फ्री में कोर्सेज भी कर सकते हो। तो दोनों में से को जो आपको चूज करना है आप कर सकते हो। इसके अलावा अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो।
ई बुक्स लेने के लिए इस वेबसाइट पे जा सकते हो। ई बुक्स का मतलब होता है पीडीएफ वाली किताबें, तो इनको डाउनलोड करना जरूरी होता है। साथ ही व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल हमारा ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आगे के आने वाली क्लासेस सीधे आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करें और आप आसानी से क्लासेस को अटेंड कर पाया करें। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि कल। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.